Hello and welcome back my lovely students, I am Neha Singh और आज हम लोग Statistics के चैप्टर नंबर थ्री को यहाँ डिस्कस करने वाले हैं, जो कि है collection of data. ठीक है, तो आज हम collection of data के बारे में पढ़ेंगे, उसके जो सोर्सेज होते हैं उनके बारे में डिटेल में समझेंगे। तो मेरी वीडियो में एंड तक बने रहें और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हो, मैंने यहाँ पर एक फ्लो चार्ट बनाया है, जैसे कि collection of data, यानी कि देखो Statistics में जो भी हमने पहले पढ़ लिया कि हमारा Statistics रिलेटेड है क्वांटिटेटिव डेटा से, ठीक है, तो वो डेटा कहीं ना कहीं हमें जब कोई इंक्वायरी आएगी, जो कि स्टैटिस्टिकल इंक्वायरी हम कहते हैं, जैसे कोई एजेंसी हो गई, उसने ये इंक्वायरी रेज करी है कि उसको पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे स्टडी करनी है डिटेल्ड, तो वो कोई इंक्वायरी रेज करेगा उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के बारे में। तो उस एरिया में काम करने के लिए हमें पहले डेटा जो है वो कलेक्ट करना पड़ेगा। तो उस डेटा कलेक्शन का दो तरीके होते हैं, दो सोर्सेज होते हैं कि एक तो या तो हम इंटरनल सोर्सेज से कर लें या फिर एक्सटर्नल सोर्सेज से हम डेटा इकट्ठा कर लें। ठीक है, अच्छा, इंटरनल सोर्सेज कौन से होते हैं, जो कि एजेंसी में ही, जो कि एजेंसी की ही ऑर्गेनाइजेशन की सेल्फ जो प्रिपेयर्ड ऑर्गेनाइजेशन के अं-, अंतर्गत ही जो उनकी सेल्फ प्रिपेयर्ड जो रिपोर्ट्स होती हैं, ठीक है, सेल्फ प्रिपेयर्ड जो रिपोर्ट्स होती हैं उनको हम बोलते हैं इंटरनल सोर्सेज। मतलब कि जैसे हम नाम से समझ पा रहे हैं, इंटरनल सोर्सेज यानी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ही, जैसे कि फॉर एग्जांपल हम ले लेते हैं कि किसी पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन को पता करना है कि उसका पिछले साल से इस साल प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है, प्रॉफिट हुआ है तो कितना हुआ है, तो वो क्या करेगी कि जो उसके, उसी ने जो अपने कंपनी के जो P N L account, P N L appropriation account, जो भी अपना अकाउंट्स जो उसने रिपोर्ट्स जो प्रिपेयर करी होगी वो उसी बुक में वो वापस जाएगा, ठीक है, उसमें वो सारी चीज़ें छांट के फिर वो पता लगाएगा कि इस साल के और पिछले साल के जो उसके प्रॉफिट है वो कितना हुआ है, प्रॉफिट हुआ है कि लॉस हुआ है। तो इंटरनली जो ऑर्गेनाइजेशन के अंतर्गत ही जो रिपोर्ट्स तैयार होती हैं उनके हिसाब से अगर कोई डेटा कलेक्ट किया जाता है तो उसको हम बोल देते हैं इंटरनल सोर्सेज। ठीक है, और एक्सटर्नल क्या हो जाएगा, जो कि किसी बाहर से हम कहीं से अप, जो जो डेटा है वो इकट्ठा कर रहे हैं। अगेन यहाँ पर हम एग्जांपल लेंगे, जैसे कि कोई नया tour, tour, tour and travels का कोई बिजनेस स्टार्ट करने वाला है, सपोज राजस्थान में, ठीक है, तो वो क्या करेगा, वो ये देखेगा कि आईआरसीटीसी की उस जो भी वेबसाइट है उस पर जाके या फिर आईआरसीटीसी में जाके पता करेगा कि भाई एनुअली या मंथली कितना ट्रैवल होता है राजस्थान से बाहर, ठीक है, राजस्थान के अंतर्गत भी और राजस्थान, क्योंकि राजस्थान में अंदर ही अंदर उसमें इतनी सारी चीज़ें हैं घूमने की, तो राजस्थान के अंतर्गत कितना ट्रैवलिंग रहता है, किस लेवल का एक ऑन एन एवरेज मंथली कितनी ट्रैवलिंग हो जाती है, और बाहर अगर वो राजस्थान से बाहर जा रहे हैं तो ऑन एन एवरेज मंथली कितनी ट्रैवलिंग करी जाती है फ्रॉम राजस्थान। तो अब उसने क्या किया, जो ऑर्गेनाइजेशन है वो है टूर्स एंड ट्रैवल्स का ऑर्गेनाइजेशन, तो उसने बाहर जाके, बाहर की जो थर्ड पार्टी जो है वहाँ से जाके वो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करी है, तो वो हो जाएगा एक्सटर्नल सोर्सेज, ठीक है। अच्छा, एक्सटर्नल सोर्सेज के भी दो तरीके के डेटा हम इकट्ठे करते हैं। जैसे एक्सटर्नल सोर्सेज से हमने अगर कोशिश करी है डेटा इकट्ठा करने की, तो वो दो तरीके से इकट्ठे होते हैं। एक तो होगा कलेक्ट primary data, एक होगा secondary data, ठीक है। primary data वो होता है जो कि जो इन्वेस्टिगेटर है, जो इन्वेस्टिगेटर है उसने खुद पर्सनली जाके, इन्वेस्टिगेटर ने खुद पर्सनली जाके वो डेटा इकट्ठा किया है, ठीक है। यानी कि सिर्फ उसी का वो पहला इकट्ठा करा हुआ डेटा होगा, एकदम नया, ठीक है, पहली बार फॉर द फर्स्ट टाइम वो डेटा इकट्ठा किया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि हाँ, as a teach, as a principal मैं अपने स्कूल में जाके, अपने क्लास में जाके, किसी भी पर्टिकुलर क्लास में जाके वहाँ से अगर बच्चों का एक एक करके उनसे रिपोर्ट उनसे पूछूं कि भाई तुम्हारी आ, पिछले साल जैसे कि सेवेंथ क्लास में है तो तुम्हारे सिक्स्थ क्लास में पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स में कितने मार्क्स थे, ठीक है, हर एक बच्चे से मैं जाके पूछूँ, तो ये हो गया primary data, यानी मैंने डायरेक्ट जाके पहली बार उनसे उनका डेटा कलेक्ट किया, ठीक है, उनका डेटा मैंने पहली बार जाके वहाँ से उनसे पर्सनली जाके कलेक्ट किया, तो प्राइमरी हो गया, ठीक है, इसमें बीच में कोई और नहीं आएगा। प्लस जो ये डेटा है वो the for the for the first time ही ये कलेक्ट किया जाएगा इन्वेस्टिगेटर द्वारा और डायरेक्ट जो रिस्पोंडेंट है उससे, ठीक है। secondary data कौन सा हो जाता है जो कि पब्लिश्ड और अनपब्लिश्ड सोर्सेज से कलेक्ट किया जाता है, यानी कि पब्लिश्ड एंड अनपब्लिश्ड सोर्सेज, ठीक है। मतलब कि ये ऑलरेडी प्रिपेयर्ड रिपोर्ट थी, वहाँ से मैं, वहाँ से हमने जाके वो रिपोर्ट वहाँ से हमने कलेक्ट कर ली, ठीक है। ऑलरेडी किसी ने इसके बारे में डेटा इकट्ठा कर लिया था, इसका इंटरप्रिटेशन कर लिया था, इसका रिजल्ट करके समराइज करके इसको निकाल के तैयार रखा हुआ था। हमने बस उसमें उसके पास गए, हमने वो पब्लिश्ड और अनपब्लिश्ड डेटा जो भी था उसको हमने लिया और फिर उसके हिसाब से हमने अपना डेटा जो है पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे इकट्ठा किया। अब इसको मैं बहुत ज़्यादा टेक्निकली उसमें ना जाके सिंपल शब्दों में समझते हैं। एग्जाम्पल इसका क्या होगा। एक तो मैंने यहाँ पर primary data कैसे कलेक्ट किया प्राइमरी वाले में, कि मैं खुद गई प्रिंसिपल, एज अ प्रिंसिपल मैं गई, इंडिविजुअली मैंने बच्चे को खड़ा किया, मैंने उनके मार्क्स नोट डाउन करे और मैंने फिर उसके बाद अपना जो भी इसका जो भी इनका एक एवरेज समराइज्ड मैंने इनका निकाला कि परफॉर्मेंस कैसी है, ठीक है। या फिर secondary data का इसमें क्या हो जाएगा कि मैंने इनके ऑलरेडी जो प्रिपेयर्ड पिछले साल के रिपोर्ट कार्ड्स थे उनको उठा के उन्हीं से मैंने निकाल के तैयार कर लिया, मैं उनके पास नहीं गई, ठीक है। तो ये क्या एक, एक तरीके से सेकेंड हैंड इंफॉर्मेशन हो गई कि ये ऑलरेडी प्रिपेयर्ड थी, मैंने बस वो जो प्रिपेयर्ड थी वहाँ से वो फाइल उठाई, फिर मैंने पर्टिकुलर बच्चे के हिसाब से जो भी था वो डेटा देखा कि अच्छा इस बच्चे की परफॉर्मेंस पहले कैसी थी, सिक्स्थ में कैसी थी और सेवन्थ में फर्स्ट टर्म में या सेकेंड टर्म में अब इस, इस समय कैसी है, इंप्रूवमेंट हुआ है कि बेकार हुआ है या ऑन एन एवरेज चल रहा है या वही सेम पेस पे चल रहा है। तो ये चीज़ें मैं ऑलरेडी जो पब्लिश्ड हैं मार्कशीट्स उनमें से मैं निकाल के डेटा क्रिएट कर दूंगी, ठीक है। तो ये हो गया वो जो कि पहली बार for the first time collect किया गया है और ये जो ऑलरेडी पब्लिश्ड था, ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल था डेटा, तो उसी से मैं अपनी और उसमें इंफॉर्मेशन ऐड ऑन करके कुछ नया उसमें कुछ नया उसमें रिपोर्ट क्रिएट करती हूँ, ठीक है। जैसे कि हम ये निकाल सकते हैं कि हमें ये देखना था कि भाई इस साल जो है पॉपुलेशन इंडिया की कितनी बड़ी है, तो हम जो गवर्नमेंट की जो पब्लिश्ड जो साइट्स हैं उसमें जाके हम पता करेंगे कि भाई पिछले साल कितना था, उसके पिछले साल कितनी पॉपुलेशन थी, फिर धीरे धीरे करके बढ़ी हैं घटी हैं, कितना इनका डेथ रेट था हमारी कंट्री का, कितना बर्थ रेट था कंट्री का। तो ये ऑलरेडी जो पब्लिश्ड थी उनमें से मैंने ये डेटा इकट्ठा किया था, ठीक है। तो ये हो गया इन दोनों का डिफरेंस। अब हम इनको इंडिविजुअली हम इनको समझते हैं। अब हम देख लेते हैं कि मेथड्स क्या होते हैं। सबसे पहले primary data के बारे में हम यहाँ पर पढ़ेंगे, ठीक है। तो मेथड्स क्या हैं कलेक्शन के, जो primary data होता है जो कि फर्स्ट टाइम प्रिपेयर किया गया है उसके, ठीक है। आप इस तरीके से टेबल बना लोगे, इससे क्या होगा, काफ़ी लेंदी पार्ट है ये, लेकिन आपका टू पेजेस या मैक्सिमम थ्री पेजेस में समराइज्ड हो जाएगा, तो आपको आगे फर्दर एक तो नोट्स प्रिपरेशन में ईजी हो जाएगा। इसके बाद आपके पास जब रिवाइज आप करोगे या जब पढ़ोगे इसको तो आपको एक ही जगह पर आपका सारा मैटर मिल जाएगा। ये देख के आप घबराओगे नहीं कि यार छः पेज का आंसर है, ये कैसे याद होगा, ठीक है। तो आपका ये समराइज्ड तरीके से एक ही उसमें आ जाएगा पैटर्न में। तो सबसे पहले हम ले लेंगे यहाँ पर name of method, meaning slash suitability, merits and demerits, ठीक है। सूटेबिलिटी यानी कि ये वाला मेथड कौ, कौन सी जगह पर सूटेबल है, ठीक है। कोशिश करना कि मेरे साथ में ही आप लिख सको, क्यों? क्योंकि काफ़ी कंजेस्टेड है तो हो सकता है आपको समझ में नहीं आए, या फिर आप इसको पॉज करके स्क्रीनशॉट लेके बाद में आप लिख सकते हो, ठीक है। अच्छा, सबसे पहला है हमारा डायरेक्ट पर्सनल इंटरव्यू यानी कि डीपीआई। डीपीआई शॉर्ट फॉर्म में याद करोगे तो ज़्यादा अच्छे से हो जाएगा।
ठीक है, डायरेक्ट पर्सनल इंटरव्यू यानी डीपीआई पहला मेथड है primary data कलेक्ट करने का कि हम किसी से पर्सनल इंटरव्यू लेके हम पता करें। ठीक है, तो मीनिंग क्या हो गया, collection of data by using direct contact with the respondent, यानी कि मैं पूछ रही हूँ क्वेश्चन और मैंने डायरेक्ट किसी से, जैसे बेसिकली इंटरव्यू लिया जाता है कि जो इंटरव्यूअर होता है वो डायरेक्ट जो एम्प्लॉय है जो भी आया है पर्सन इंटरव्यू देने के लिए जॉब के लिए, उससे direct one to one contact होता है, वन टू वन वो क्वेश्चन पूछेगा, वहाँ से आंसर आएगा। ठीक है, तो वो हो गया डायरेक्ट पर्सनल इंटरव्यू। तो सूटेबल कहाँ होता है, when the area of investigation is limited, जब बहुत ही लिमिटेड एरिया है कि मतलब सिर्फ आपको दस लोगों का ही, या जैसे पर्सनल इंटरव्यू होते हैं कि आज के दिन में आप सिर्फ दस लोगों का इंटरव्यू लोगे, इससे ज़्यादा ना तो किसी इंसान की कैपेसिटी है, ठीक है, वो बाद में जाके हो जाएगा कि भाई अब बस हो गया। ठीक है, तो जो कि लिमिटेड एरिया होता है इन्वेस्टिगेशन का, वहाँ पर ये सूटेबल होता है। अच्छा, इसके मेरिट्स क्या होते हैं, इट इज़ ओरिजिनल. सबसे पहले तो ये ओरिजिनल होता है, बिल्कुल नया, पहली बार ये काम हो रहा है, पहली बार किसी पर्टिकुलर पोस्ट के लिए कोई इंटरव्यू लिया जा रहा है। ठीक है, तो ये ओरिजिनल होता है। देन मोर रिलायबल, क्योंकि यहाँ पे वन टू वन कांटेक्ट हुआ है, क्वेश्चन पूछे गए हैं, फिर वन टू वन आंसर हुआ है, बीच में कोई और हिंड्रेंस नहीं है, तो जो आंसर जो यहाँ से क्वेश्चन जाएगा उसी से रिलेटेड आंसर आएगा, उसमें कुछ भी फेकनेस या कुछ भी मिलावट इंफॉर्मेशन नहीं होगी, तो ये रिलायबल होता है। Then according to it it is accurate also, कि जितना पूछा गया है वही आंसर आया है, तो एक्यूरेसी भी होगी और रिलायबिलिटी भी होगी और फ्लेक्सिबल होता है। जैसे कि जो भी पोस्ट है, ठीक है, उसके हिसाब से जैसे आप सपोज कर सकते हो कि एक ही दिन में आप किसी इंजीनियर का भी आप किसी पोस्ट के लिए ले रहे हो और एक ही दिन में आप किसी कॉमर्स वाले का, किसी और सेल्स वाले का भी आप इंटरव्यू ले रहे हो। ठीक है, तो अकॉर्डिंग टू द सिचुएशंस जो क्वेश्चन है वो आप चेंज कर सकते हो। ठीक है, तो फ्लेक्सिबल होता है। देन डीमेरिट्स क्या है, not for wide areas. Obviously यहाँ पर हमने पहले ही पढ़ लिया कि लिमिटेड एरिया के लिए है, तो अगर आप ज़्यादा बड़े एरिया में अगर आप ये इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस लगाओगे तो भाई जो इंटरव्यूअर होगा, जो इन्वेस्टिगेटर होगा, वो तो उसकी तो भाई हो गया काम, उसको जब बड़ा एरिया उसको कवर करना होगा तो वो पूरे दिन में नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो it is costly and time consuming, क्योंकि बड़ा एरिया हो, अगर हम ये इस तरीके से हम वन टू वन हम करेंगे तो वो दस कैंडिडेट, हालांकि आए हैं दस कैंडिडेट, लेकिन उस दस कैंडिडेट में ही पूरा दिन निकल जाएगा। ठीक है, तो टाइम कंज्यूमिंग होता है, कॉस्टली होता है। सपोज ये हो सकता है कि इंटरव्यूअर, जैसे इंटरव्यू यहाँ पे हमने एग्जांपल लिया था जब पर्सनल इंटरव्यू हो रहा है, जैसे अगर कोई ऐसा होता है कि भाई वो उसको रिसर्च करने के लिए वन टू वन किसी के घर में जाना है, किसी के ऑफिस में जाना है, तो वो कॉस्टली हो गया ना, उसका ट्रैवलिंग का, उसको बाहर जाएगा तो कुछ खाएगा भी बेचारा, तो वो सब कॉस्टली हो गया। ठीक है, तो ये कॉस्टली भी पड़ेगा।
देन द रिक्वायर्ड पर्सन जो हमें होगा वो ट्रेंड होना चाहिए, ऐसे कोई भी इंटरव्यू नहीं ले लेता, जो ऑलरेडी बहुत ट्रेंड है, एक्सपीरियंस्ड है, उसी को हम ये काम दे सकते हैं। हम हर किसी को ये पर्सनल इंटरव्यू वाला मेथड हम नहीं अपना सकते, ठीक है। तो ये हो जाएंगे बच्चों डीमेरिट्स। फिर सेकंड है हमारा इनडायरेक्ट ओरल इन्वेस्टिगेशन, यानी कि आई ओ आई, यानी कि यहाँ पे भी ओरल इंटरव्यू है लेकिन ये होगा इनडायरेक्टली। इनडायरेक्टली कैसे, यहाँ पर एक थर्ड पार्टी अब आएगा, ठीक है, यानी इन्वेस्टिगेटर यहाँ पर किसी थर्ड पार्टी से पूछेगा कि भाई क्या था क्या नहीं था, जो भी क्वेश्चंस हैं वो किसी थर्ड पार्टी से इन्वॉल्व होके पूछेगा। जैसे कि यहाँ पर हम एक एग्जांपल ले लेते हैं, क्लासरूम है, ठीक है, दो बच्चों की आपस में लड़ाई हो गई, ठीक है, तो टीचर उन बच्चों से नहीं पूछेगा, क्योंकि उन बच्चों से पूछेगा तो फिर क्या होगा, वो दोनों तो अपना अपना पक्ष रखेंगे कि नहीं मैं सही कि ये सही, वो बोलेगा मैं सही, ठीक है। तो वो क्या करेगी, जो बाकी के जो क्लासरूम में जो बच्चे बैठे थे उस समय जब लड़ाई हो रही थी, तो उनसे पूछेंगे टीचर्स कि भाई क्या हुआ था, लड़ाई हुई तो क्यों हुई। तो यहाँ पर ये हो गया इनडायरेक्ट ओरल इन्वेस्टिगेशन। सूटेबल कहाँ है, जहाँ पे इंफॉर्मेशन हमें सीक्रेट रखनी है, कुछ कॉन्फिडेंशियल हम इंफॉर्मेशन पता कर रहे हैं, तो वहाँ पर ये हम ये जो मेथड है इसको अपना सकते हैं, ठीक है। अब इसके मेरिट्स क्या है, वाइड कवरेज, यानी कि हम पर्सनली जिसने ये जिससे हमें क्वेश्चन पूछना है उसके पास नहीं जाके उसके आस पड़ोस से हम पूछेंगे, तो उससे क्या होगा, वाइडर एरिया हम कवर करेंगे। हम वन टू वन सिर्फ एक इंसान से बात नहीं करेंगे, हम थर्ड पार्टी में सब इन्वॉल्व हो जाएंगे एक उसके अलावा, ठीक है। यानी कि अगेन वो क्लासरूम में जो दो बच्चों में लड़ाई हुई थी उन दोनों को छोड़ के जो बाकी के जितने भी सपोज ट्वेंटी एट बच्चे और एक्स्ट्रा हैं, यानी थर्टी बच्चे थे, तो दो के बीच में लड़ाई हुई, तो जो बाकी के अट्ठाईस बच्चे हैं उनसे हम पूछेंगे, तो वाइड कवरेज हो गया। इकोनॉमिकल हो गया, एक ही जगह पे इकट्ठा थे, हमने एक ही बार में सबसे पूछ लिया कि भाई क्यों हुई थी लड़ाई, तो इकोनॉमिकल है, हमें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, हमें ज़्यादा इसमें मेहनत नहीं करनी पड़ी, तो पैसे भी हमारे कॉस्टली भी नहीं हुआ, तो ये इकोनॉमिकल है। देन एक्सपर्ट ओपिनियन, जो बाकी जो इसमें यहाँ पे माना जाएगा जो विटनेस थे वो यहाँ पर एक्सपर्ट हैं कि भाई इन दोनों में लड़ाई हुई थी तो ये हुई थी और इन दोनों में से गलती किसकी थी, तो एक्सपर्ट ओपिनियन यहाँ पर आ जाता है। देन फ्री फ्रॉम बायस, कि इसमें जैसे कि एज अ टीचर, वैसे तो ऐसा होता नहीं है, बट एज अ टीचर मुझे एक एक तो होशियार बच्चा था और एक थोड़ा सा मुझे मालूम है कि वो नॉटी बच्चा है, तो हो सकता है इसकी ही गलती रही हो, तो वो प्रिपेयर्ड मेरा दिमाग में एक बैक ऑफ द माइंड ये रहेगा कि वो नॉटी बच्चा है, इसी की गलती रही होगी। लेकिन अब मैं बाकी अट्ठाईस बच्चों से पूछ रही हूँ तो इससे क्या होगा, वो बायसनेस नहीं होगी, ठीक है, जो एक्चुअल में जो चीज़ हुई होगी वही मुझे पता चलेगा। तो फ्री फ्रॉम बायसनेस, जो इन्वेस्टिगेटर के और जो रिस्पोंडेंट के बीच में कोई बायसनेस नहीं होगा, कोई पार्शियलिटी वाली चीज़ नहीं आएगी, ठीक है।
देन इसके डीमेरिट्स क्या हो सकते हैं? इनडायरेक्ट इन्फॉर्मेशन। अब मुझे क्योंकि मैं 28 बच्चों से और से पूछ रही हूँ, पता नहीं किसी ने सुना होगा, किसी ने ढंग से नहीं सुना होगा, किसी ने ढंग से नहीं सुना लेकिन टीचर पूछ रही है तो हो सकता है वो कहानी कुछ बनाने, उसको मजबूरी है भाई बनानी पड़ेगी, वो क्या बोले कि मैंने नहीं सुना, मैं क्लासरूम में ही था लेकिन मैंने नहीं सुना, ऐसे नहीं है ना। तो कुछ ना कुछ इनडायरेक्टली पूछा जा रहा है, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट क्वेश्चन नहीं है, तो यहाँ पर एक ये डीमेरिट हो जाता है, ठीक है। देन लेस रिलायबल, क्योंकि किसी और से पूछ रही हूँ तो यू नेवर नो कि वो कितना जानता था उस इंसिडेंट के बारे में, या एक्चुअली यही एक लड़ाई थी या इसका बैकग्राउंड कुछ था इस लड़ाई का, तो वो ये सब नहीं जानते, तो वो रिलायबल भी नहीं है। Lack of interest of the respondent, यानी कि मैं बाकी जो 28 बच्चों से पूछ रही हूँ, ठीक है, उनका इंटरेस्ट ही नहीं है, लड़ रहे हैं लड़ने दो, हमें क्या करना, तो वो हम अब मैं उसे पूछूंगी तो हो सकता है कोई आंसर देना नहीं चाहे, कोई आंसर देना चाहे, कोई किसी को पता होगा लेकिन उसका मन नहीं है देने का, क्योंकि वो दोनों उसको पसंद नहीं है, तो वो जो बोल देगा मेरे को नहीं पता, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, लैक ऑफ इंटरेस्ट भी हो सकता है रिस्पोंडेंट का। देन लास्ट है पार्शियलिटीज़ ऑफ द विटनेस। अब वो जो 28 बच्चे हैं उसमें से तो चौ-, 14 बच्चे हैं वो एक के दोस्त हैं, बाकी के 14 बच्चे दूसरे के दोस्त हैं, तो यहाँ पे पार्शियलिटी कर सकते हैं कि बा-, एक चौ-, एक, एक तो आधा जो बच्चे होंगे वो तो एक का तरफ साइड लेगा और जो बाकी के आधे बच्चे होंगे वो दूसरे का साइड लेगा, तो इस तरीके से जो रियल जो रीज़न है वो तो समझ में आएगा ही नहीं, ठीक है। तो पार्शियलिटी ऑफ द विटनेस भी हो सकता है। तो बच्चों ये हो जाएगा मेरिट और ये हो जाएगा डीमेरिट। अब आप इसको चाहे बेटर है आप स्क्रीनशॉट ले लो और उसके बाद फिर आप जूम करके देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ऐसा कुछ मैंने इतनी, इतनी भी बेकार नहीं है। अब बच्चों थर्ड क्या मेथड बोलता है? थर्ड मेथड है इंफॉर्मेशन फ्रॉम करस्पॉन्डेंस, यानी कि आईओसी, इंफॉर्मेशन फ्रॉम करस्पॉन्डेंट्स, ठीक है। करस्पॉन्डेंट्स यहाँ पर कौन होंगे? जो कि हमने कोई एजेंट हमने अपॉइंट किया है, ट्रेंड एजेंट डेटा कलेक्शन करने के लिए, ठीक है। यहाँ पर एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल हो जाएगा जो न्यूज़ रिपोर्टर्स होते हैं, ठीक है, वो एक एजेंट होते हैं जो कि अपॉइंट किए गए हैं स्पेशली डेटा कलेक्शन के लिए, ठीक है। तो ये सूटेबल कहाँ पर होता है? जहाँ पर वाइड एरिया इन्वेस्टिगेशन होता है। ऑब्वियसली जब हमने देखा ही है न्यूज़ जो है उसका कोई लिमिटेड एरिया नहीं है, इंडिया में कहीं भी जाके वो रिपोर्टिंग कर सकते हैं, तो उनका जब वाइडर एरिया होता है इन्वेस्टिगेशन का, तब ये वाला जो मेथड है वो सूटेबल होता है। इसके मेरिट्स क्या है? वाइड कवरेज, अंडरस्टूड है, वाइड कवरेज होता है यहाँ पर पूरी इंडिया, इवन जो बाहर जो हो, अब्रॉड के बारे में भी, जो फॉरेन कंट्रीज़ के बारे में भी कुछ स्पेसिफिक न्यूज़ भी हमें दिखाई जाती हैं, तो वाइडर एरिया होता है। देन इकोनॉमी होता है, हम, हमें तो बस बैठ के टीवी चला के देखना, तो हमारा तो इसमें कोई खर्चा ही नहीं है, तो हमारे लिए तो ये इकोनॉमिकल हो गया, ठीक है। Then suitable for special purpose, यानी कि यहाँ पर जो हमें इंफॉर्मेशन दी जाएगी वो पर्टिकुलर पॉलिटिक्स के बारे में दी जाएगी, बॉलीवुड के बारे में दी जाएगी, जो फॉरेन में जो इश्यूज चल रहे हैं उनके बारे में दी जाएगी। ये थोड़ी ना बताया जाएगा कि तुम्हारी कॉलोनी में किसके संग में लड़ाई हो गई, ठीक है, यानी और किसी का किसी से झगड़ा हो गया पर्सनल, तो उस उसके बारे में थोड़ी ना हमें कोई इन्फॉर्मेशन देगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो सूटेबल, यहाँ पे जो ये जो मेथड है वो सूटेबल होता है फॉर स्पेशल पर्पसेस, जो बेसिकली जनरल अवेयरनेस के जो क्वेश्चंस होते हैं, जनरल अवेयरनेस के जो इश्यूज होते हैं, उन्हीं से रिलेटेड यहाँ पर कवरेज होती है। देन इसके डीमेरिट्स हैं डेंजर ऑफ पार्शियलिटी, यानी कि कहीं कहीं सेम न्यूज़ आ रही होती है लेकिन उसको दिखाने का तरीका वो हर एक न्यूज़ चैनल पे हो सकता है अलग हो, ठीक है। कहीं पर वही न्यूज़ जो होगी वो किसी के, किसी और पार्टी के थ्रू या किसी, किसी के फेवर में दिखाई जा रही होगी, तो वही चीज़ किसी और, उसी पार्टी के अगेंस्ट में दिखाई जा रही होगी। वो डेटा तो वही होगा लेकिन जिसको प्रेजेंट कर रहा है वो उस पर डिपेंड करेगा कि भाई मुझे ये फेवर में बोलना है कि अगेंस्ट में बोलना है। तो ये यहाँ पर डेंजर हो जाता है पार्शियलिटी का। Then it is time consuming. Time consuming यहाँ पे किसके बेसिस पे है, जो डेटा कलेक्ट करके ला रहा है उसके लिए बहुत टाइम कंज्यूमिंग है, क्योंकि उसको बहुत मेहनत लगती है, उसको बहुत टाइम लगता है वो पर्टिकुलर रिपोर्ट प्रेजेंट करने के लिए। सपोज अगर आपका स्टूडियो दिल्ली में है और वो ये न्यूज़ मुंबई के है, तो भैया जो मुंबई में जो उसका रिपोर्टर बैठा होगा वो उसको कांटेक्ट करेगा, वो वहाँ पे पूरा दिन खड़े होके जो डेटा है वो इकट्ठा करेगा, घड़ी घड़ी की जो खबर होगी वो देगा, ठीक है। तो ये बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग होता है। Then lack of accuracy in high degree, यानी कि यहाँ पर मैंने अगेन वही चीज़ फर्स्ट से ही रिलेटेड है कि यहाँ पे डेटा तो कलेक्ट हो जाएगा लेकिन यहाँ पे हायर डिग्री ऑफ रिस्क है कि वो प्रेजेंट हो सकता है वो एक्यूरेट तरीके से ना कराया जाए, कि हो सकता है कि वो इंसिडेंट तो कुछ और हो लेकिन उसको प्रेजेंट कुछ और तरीके से करके दिखाया जा रहा है, ठीक है। तो ये हो जाएंगे आपके डिमेरिट्स एंड डीमेरिट्स। देन हमारा है टेलीफोनिक इंटरव्यू, यानी कि एक तो हो गया सामने बिठा के पर्सनल इंटरव्यू, एक हो गया हमने टेलीफोन किया और फिर वहाँ पे हमने कुछ डेटा इकट्ठा किया, इंटरव्यू लिया, ठीक है। तो थ्रू एंड थ्रू यहाँ पे डेटा कलेक्ट कैसे हुआ है, इंटरव्यू ऑन फोन, ठीक है। सूटेबल कहाँ है, जब हमें कम समय के लिए हमें फटाफट से ही, जैसे कि हमें जल्दी से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी है, शॉर्टर ड्यूरेशन है हमारे पास, तो for shorter duration data collection के लिए ये सूटेबल होता है। देन यहाँ के मेरिट्स क्या हो जाएंगे, वाइड कवरेज, हम कहीं भी, हम दिल्ली में बैठ के, हम कोलकाता, मुंबई, कहीं का भी हम डेटा जो है वो कवरेज कर सकते हैं, तो वाइड कवरेज हो गया। इकोनॉमिकल हो गया, सिर्फ एक फ़ोन ही तो घुमाना है, हमें हमें कहीं जाना थोड़ी ना है, तो इकोनॉमिकल हो गया। Clarify doubts, two way communication हो रहा है भाई, तो आपको कोई डाउट है किसी क्वेश्चन में तो आप मेरे से पूछ सकते हो, और अगर मुझे कोई आपका आंसर समझ में नहीं आया है तो मैं आपको वो दोबारा पूछ सकता हूँ। तो यहाँ पर क्लैरिफाई डाउट्स हो जाते हैं। डीमेरिट्स क्या है, लिमिटेड यूज़ है इसका। सपोज इवन आज के ज़माने में भी ज़रूरी नहीं है कि हमारे पास फ़ोन है तो सामने वाले के पास भी फ़ोन हो, या उसके पास उतना अच्छे इतने अच्छे फीचर्स के संग फ़ोन हो कि भाई वो कहीं भी को, कोई कोई से भी कोने में बैठा हो और वो उसको फ़ोन वो उठा ले या वो बात कर सके, ठीक है। और visual feedback is not possible क्योंकि टेलीफोन पे यहाँ पर बात हो रही है, यहाँ पे मोबाइल फ़ोन्स की बात नहीं कर रहे हैं, दैट रिसीवर वाला फ़ोन, डेटा बहुत पुराना है बुक का, है ना, तो इसमें वो वाले फ़ोन की बात हो रही है, तो यहाँ उसमें विजुअल फीडबैक नहीं हो पाता है। ज़रूरी नहीं है कि हमने फ़ोन किया जिस पर्सन को है उसी ने फ़ोन उठाया, हो सकता है उसके नाम से कोई और बात कर रहा हो, फेस हम उसका चेहरा थोड़ी ना देख पा रहे हैं, आवाज़ भी हम पहली बार सुनेंगे, हम नहीं बोल सकते कि भाई तेरे से, ये थोड़ी ना कि इंटरव्यू की उस बंदे से या बंदी से बहुत पहले भी कभी बात हो चुकी हो, तो हमें नहीं मालूम, तो विजुअल फीडबैक वहाँ पर अवेलेबल नहीं होता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा इंफॉर्मेशन फ्रॉम करस्पॉन्डेंट और टेलीफोनिक इंटरव्यू का मेरिट्स, डीमेरिट्स और एक्सप्लेनेशन। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो, मैं स्क्रीन से दूर हट गई हूँ, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अब बच्चों लास्ट दो मेथड हैं वो देख लेते हैं। मेल्ड क्वेश्चनर, यानी कि यहाँ पर एक क्वेश्चनर प्रिपेयर किया जाएगा। आप क्वेश्चनर हम सब जानते हैं जो multiple choice question, objective type questions जो दिए जाते हैं, ठीक है, किसी काइंड कोई सर्वे करा जा रहा है बेसिकली, तो उसमें हम क्वेश्चनर्स का इस्तेमाल करते हैं। तो वो क्वेश्चनर क्या होता है, इन्वेस्टिगेटर मेल कर देता है, जो जहाँ से उसको वो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करनी है जिन लोगों से, उनको वो मेल कर देता है कवरिंग लेटर के साथ में कि भैया ये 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 आपका क्वेश्चनर है, इस इस क्वेश्चनर को कलेक्ट करने का जो जो बेसिकली जो रीज़न है वो बता देगा उस कवरिंग लेटर में, ठीक है। और फिर आपका ये ये, ये आपको क्वेश्चनर आपको फिल करके देना है और उसमें लास्ट में लिख देगा कि प्लीज़ आप ज़रूर इसको फिल करके दें, ठीक है। तो ये एक तरीके से मेल भेजा जाएगा हर एक जिस जिससे भी बेसिकली जो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करनी है। सूटेबल कहाँ पर है, जहाँ पर वाइड एरिया होगा इन्वेस्टिगेशन का, वाइड इन्वेस्टिगेशन फील्ड होती है, वहाँ पर ये मेथड जो है वो सूटेबल है। मेरिट्स क्या है, वाइड कवरेज, ठीक है, मेल हम किसी को भी कर सकते हैं, थोड़ी सी ही देर में हम इसको बहुत लोगों के पास पहुँचा सकते हैं, तो वाइड कवरेज। इकोनॉमी, हम एक जगह पे बैठ के सौ लोगों को एक बार में बिना किसी पैसा खर्च के हम ईमेल जो है वो भेज सकते हैं, तो इकोनॉमी हो गया। ओरिजिनलिटी, क्योंकि हमने ये पहली बार ये सर्वे किया है, हमने ही ये पहली बार क्वेश्चनर प्रिपेयर किया है, तो ये ओरिजिनल हमारा ही है। फ्री फ्रॉम बायस, क्योंकि हम नहीं जानते पर्सनली, हम कोई सौ जो लोगों से हम इंफॉर्मेशन इकट्ठी करेंगे तो हम उनको पर्सनली नहीं जानते हैं, ठीक है। और कहीं कहीं किसी किसी क्वेश्चन में ही तो ये भी होता है कि आप नाम मेंशन मत करो, बस आंसर्स अपने भेज दो, तो वहाँ पे क्या बायसनेस नहीं होती है, ठीक है। देन मेंटेन सीक्रेसी, ऑब्वियसली है कि मेंटेन सीक्रेसी होगा, कहाँ से आया कैसे आया, अब हमको एक एक रिकॉर्ड रिकॉर्ड करने तो बैठे नहीं है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है सौ लोगों से पूछा जाए, हज़ार लोगों से भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे सीक्रेसी मेंटेन रहती है, ठीक है। डीमेरिट्स क्या होते हैं, लिमिटेड स्कोप। लिमिटेड स्कोप मतलब कि जो जो जिनके पास मेल की ऑप्शन ही अवेलेबल नहीं है, ठीक है, मोबाइल है लेकिन उनको मालूम ही नहीं है कि बेस कि मेल क्या होते हैं, मेल ओपन कैसे करते हैं, मेल के अटैचमेंट्स, बेसिकली जो जिनको नॉलेज नहीं होती है इन सब चीज़ों के बारे में, तो उनको हम ये नहीं पूछ सकते हैं, हम उनसे ये क्वेश्चन नहीं करवा सकते हैं मेलिंग वाला। देन लैक ऑफ इंटरेस्ट, जो रिस्पोंडेंट है उसको मन ही नहीं है तो क्या कर लोगे, कुछ बोल थोड़ी ना सकते हो, वो नहीं भेज रहा आंसर, ठीक है, लैक ऑफ इंटरेस्ट भी हो जाता है। चांसेस ऑफ मिस इंटरप्रिटेशन, अब हमने कुछ क्वेश्चन पूछा, उसके पीछे का रीज़न कुछ और था, लेकिन सामने से जो हमें आंसर आया वो कुछ और आया, ठीक है, तो उसके हिसाब से वो जो क्वेश्चन वो समझा उसके हिसाब से उसने आंसर दे दिया, तो यहाँ पे क्या है, मिस इंटरप्रेट हो सकता है क्वेश्चंस का, आंसर्स का। टाइम कंज्यूमिंग है, एक तो क्वेश्चनर बनाओ फिर हज़ार लोगों को भेजो, एक तो ये टाइम कंज्यूमिंग, फिर वहाँ से आंसर, अब ज़रूरी नहीं है ना हमने आज भेजा तो हमें आज ही आंसर मिल जाए, भाई उसने सामने वाले ने खोला ही नहीं मेल, ठीक है, नहीं खोला, खोला तो उसने बना भी दिया, फिल भी कर दिया, पर उसने भेजा ही नहीं, मेरा आज मन नहीं है, कुछ नहीं कर सकते, तो टाइम कंज्यूमिंग है बनाना भी और फिर उसके रिप्लाई आना भी, ठीक है। उसके बाद हमारा लास्ट है question is filled by enumerator. ये तो हो गया मेलिंग के थ्रू, ये हो गया इन्यूमरेटर यानी इन्वेस्टिगेटर पर्सनली जाके जो रिस्पोंडेंट हैं उनसे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करे, उनसे जो पर्टिकुलर 10-15 क्वेश्चन जो उसने क्वेश्चनर में बनाए हैं उनसे वो पर्सनली जाके वो पूछे और वो भरे, ठीक है। ये एक मेथड हो गया। कहाँ पे सूटेबल होता है, जहाँ पे एक तो अच्छा खासा पैसा हो, क्योंकि उतना ही आपको वो प्रिंट करने पड़ेंगे। एक तो आप हज़ार लोगों से पूछने जाओगे तो वो आपको हज़ार आपको वो प्रिंट आउट्स निकालने पड़ेंगे, ठीक है। तो आपके पास पैसा होना चाहिए, जगह जगह जाएगा, ट्रैवलिंग करेगा तो उसके लिए भाई उसको पैसा चाहिए। फिर जो इन्यूमरेटर है वो ट्रेंड होना चाहिए, तो where trained person is available वहाँ पे ये मेथड सूटेबल होता है, ठीक है। मेरिट क्या हो जाएंगे, accurate and reliable, one to one contact हो रहा है, मैं आपसे पूछ रही हूँ, आप मुझे आंसर दे रहे हो, तो एक्यूरेसी है, रिलायबिलिटी है, ठीक है। जो आप मेरे को बताओगे वो आप बिल्कुल सही बताओगे, जो क्वेश्चन मैं एक्चुअली मैं पूछना चाह रही थी उसी तरीके से मैंने आपसे पूछा और वही आंसर जो मुझे चाहिए था उस पर्पस के लिए वो मुझे मिल गया। Best better response, response better हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर वन टू वन कोई डाउट नहीं है, कोई मिस इंटरप्रिटेशन नहीं है। मैंने जिस वजह से ये क्वेश्चन प्रिपेयर किया है मुझे वो पर्टिकुलर आंसर मिल रहा है, तो रिस्पॉन्स अच्छा होगा। लिमिटेड चांसेस ऑफ पार्शियलिटी, ठीक है, मैंने इसमें चांसेस नहीं है पार्शियलिटी के, क्यों? क्योंकि मैं आपको जानती नहीं हूँ, आप जो बोलोगे मैं उसी हिसाब से यहाँ पर डेटा फिल करूँगी, ठीक है। लास्ट में है useful in case of illiterate respondents, हो सकता है आपको ये दिख रहा नहीं हो, useful in case of illiterate respondents यानी कि जो इंसान पढ़ा लिखा नहीं है, उसको पता ही नहीं है कि क्वेश्चनर में क्या लिखा है, तो क्या होगा, जो इन्यूमरेटर है, जो इन्वेस्टिगेटर है, वो जो भाषा वो सामने वाले को समझ में आएगी उसी तरीके से वो क्वेश्चन पूछेगा और उसमें आंसर अपने आप वो फिल करेगा, ठीक है।
डीमेरिट्स क्या है इसके? कॉस्टली है, मैंने अभी आपको बताया, हज़ार प्रिंट आउट्स निकालना, पर्टिकुलर पर्सन के पास विजिट करना, तो ऑब्वियसली कॉस्टली होगा। टाइम कंज्यूमिंग है, हज-, क्योंकि पर्सनली हम जा रहे हैं हर एक हज़ार ब-, बंदे के पास में, तो टाइम कंज्यूमिंग तो बहुत ज़्यादा है, ठीक है। इनेबिलिटी ऑफ इन्यूमरेटर, हो सकता है हमने तो अपनी तरफ से भाई ट्रेंड बंदा भेजा, लेकिन फिर भी वो समझ ही नहीं पा रहा, वो सामने वाले को समझा ही नहीं पा रहा, ठीक है, वो पर्टिकुलर जो आंसर था कलेक्ट करना था वो कलेक्ट ही नहीं कर पा रहा, तो वहाँ पे भी ये चीज़ फेल हो जाएगी। तो इनेबिलिटी ऑफ इन्यूमरेटर, पहले तो मैं साइड हो जाती हूँ, आप ये टेबल का स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। तो बच्चों ये था आज की वीडियो, ठीक है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी और आपने अच्छे तरीके से इसको लैंडस्केप करके आपने अपने जो नोटबुक है उसमें आप बना भी लोगे, तो आपके ये 2 से 3 पेज में आराम से आपका ये प्रॉपर जो इतना बड़ा लेंदी जो बेसिकली इस चैप्टर का पार्ट है वो बहुत ही समराइज्ड वे में बहुत ही प्रॉपर तरीके से आपके पास तैयार हो जाएगा। तो बच्चों आज की वीडियो को अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ ज़रूर लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए मेरा चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। कमेंट करें अगर आपका कोई भी और सजेशन या कुछ भी आप मुझे अपने इस इस वीडियो से या किसी और चैप्टर से रिलेटेड कुछ बताना चाहते हो। और मेरी और मेरे संग और मेरे वीडियो के संग अपना साथ ऐसे ही बना के रखें। Thank you so much.